दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में भी ऐसा हो रहा है कि आप अपना internet का डेटा यूज़ नहीं करते हैं, फिर भी आपका जो मोबाइल डेटा है वो ख़त्म हो जाता है। चाहे आपको दिन का एक जी बी डाटा मिल रहा है, डेढ़ जी बी डाटा मिल रहा है या फिर दो जी बी डाटा मिल रहा है, आप इतना यूज़ भी नहीं करते हैं, लेकिन जल्दी जल्दी से आपका जो डाटा है वो ख़त्म हो जाता है। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो सिर्फ एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी हिडन सेटिंग्स, ऐसी खुफिया सेटिंग्स बताने वाला हूं जो कि नॉर्मली लोगों को नहीं पता होती। अगर आप उन सेटिंग्स को करके छोड़ देते हैं तो आपका जितना भी डेटा है, चाहे एक जी बी आपको मिलता है चाहे डेढ़ जी बी, वो पूरे दिन में ख़त्म होने का नाम नहीं लेगा। चाहे पूरा दिन इस्तेमाल कर लो, चाहे पूरी रात इस्तेमाल कर लो, फिर भी आपका जो internet का डेटा है वो बचेगा बचा ही रहेगा। तो दोस्तों चलिए हम इस वीडियो में देख लेते हैं कि किस तरह से आपको वो सेटिंग्स करनी है। सबसे पहले तो यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन मिलेगी आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर, इसे आपने ओपन कर लेना है। तो सबसे पहले सेटिंग के अंदर आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर दिया रहेगा एडिशनल सेटिंग। तो यहाँ पे अलग-अलग कंपनी के जो मोबाइल्स होते हैं उनमें ऑप्शन अलग-अलग हो सकती हैं, अलग नाम से हो सकती हैं, जैसे कि एडवांस सेटिंग या फिर सिस्टम सेटिंग। तो मेरे फ़ोन में यहाँ पे एडिशनल सेटिंग है, इसे आपने ओपन कर लेना है। तो इस सेटिंग को आपने ओपन करना है, नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डेवलपर ऑप्शन। तो डेवलपर ऑप्शन अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ऑन नहीं है तो बिल्ड नंबर के ऊपर जाकर आपने सात से आठ बार टैप करना होता है, जिससे ये ऑप्शन ऑन हो जाती है। तो सबसे पहले नंबर की जो सेटिंग है आपको यहीं पे करनी है। धीरे धीरे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रनिंग सर्विसेज के ऑप्शन। तो इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे मेरे मोबाइल फ़ोन में जितने भी सिस्टम हैं या जितनी भी ऐप्स हैं वो सभी यहाँ पे डेटा कंज्यूम कर रही हैं और कौन सी ऐप कितना डेटा कंज्यूम कर रही है तो यहाँ पे लिखा, यहाँ पे लिखा आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ब्लूटूथ सोलह M B, Google Play services से ninety eight M B, Google Play services से एक सौ छियासठ एम बी। जिन ऐप्स को मैं यूज़ भी नहीं करता हूँ वो भी यहाँ पे जो मेरा डेटा है वो यूज़ कर रही हैं। तो इनमें से जिस ऐप का भी आपका इस्तेमाल कम से कम है तो उस ऐप को यहाँ पे, तो उस ऐप का जो बैकग्राउंड डेटा है उसे आप बंद कर सकते हैं। जैसे कि मैं जीमेल को ओपन कर लेता हूँ, मैं जीमेल को ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, जब भी मुझे यूज़ करना होता है मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे स्टॉप की ऑप्शन आ रही है, तो मैं यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ और मेरी जो जीमेल है वो यहाँ पे स्टॉप हो चुकी है, यानी कि अभी वो बैकग्राउंड में जो internet डेटा है उसे कंज्यूम नहीं कर पा रही है और मेरा जो डेटा है वो यहाँ पे बचा रहेगा। इसके बाद हम दोबारा बैक चलते हैं। पहली जो सेटिंग है हमारी यहाँ पे हो चुकी है। अभी आपको अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आ जाना है। तो यहाँ पे आपको ऐप्स को यहाँ पे स्क्रॉल करना है। ये जो सेटिंग है वो आपको अपनी जो एप्लीकेशन है जितनी भी आपने इंस्टॉल कर रखी होंगी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर उनके ऊपर अप्लाई करना है। तो इन ऐप्स में अभी मैं वन बाय वन तो आपको नहीं करके दिखाऊंगा, सिर्फ मैं एक ऐप के ऊपर आपको बता देता हूँ कि किस तरह से आपने करना है। तो यहाँ पे इंस्टाग्राम की ऐप के ऊपर मैंने यहाँ पे टैप कर दिया और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा ऐप इन्फो। यहाँ पे लिखा भी आ सकता है या फिर आपके सामने साइन भी आ सकता है। तो मैं यहाँ पे साइन पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को हमें मिल चुका है। इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसमें डेटा यूजेज की ऑप्शन है, तीन पॉइंट छियासठ जी बी लिखा आ रहा है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा बैकग्राउंड डेटा, यानी कि यहाँ पे मेरा बैकग्राउंड जो डेटा है वो यूज़ किया जा रहा है और इसकी जो ऑप्शन है बंद करने की वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे मेरा जो बैकग्राउंड डेटा है मैं इसे बंद कर सकता हूँ, यानी कि मैं नहीं चाहता हूँ कि जब भी मैं इस एप्लीकेशन को यूज़ नहीं करता हूँ तब मेरा जो डेटा कंज्यूम करे और मेरा जो internet है वो ख़त्म करे, तो इसे मैं बंद कर देता हूँ। इस तरह से जब भी मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करूँगा यानी कि इंस्टाग्राम को, तभी ये मेरे मोबाइल का डाटा यूज़ करेगी, अदरवाइज़ ये मेरे मोबाइल का बैकग्राउंड में कोई भी डाटा यूज़ नहीं करेगी। तो इसी तरह से आपको इस सेटिंग को हर एक एप्लीकेशन के ऊपर अप्लाई करना है, जितनी भी आपकी अननेसेसरी एप्लीकेशन है जिनका आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड में डेटा यूज़ ना हो। तो इसके साथ ही हमारी जो दो सेटिंग्स हैं यहाँ पे हो चुकी हैं। इसके बाद जो तीसरी सेटिंग है उसे करने के लिए हमें दोबारा से अपनी जो सेटिंग है उसमें जाना होगा। तो मोबाइल फ़ोन की सेटिंग वो मैं ओपन कर लेता हूँ। मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते आना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ऑप्शन लोकेशन की, इस पे आपने टैप कर देना है। इस पे टैप करेंगे तो यहाँ पे लोकेशन के साथ साथ आपको और भी काफ़ी सारी जो ऑप्शंस हैं उन पे ध्यान देना होगा। एक तो लोकेशन है, लोकेशन मोस्टली हम जब ट्रैवल करते हैं तभी यूज़ होता है इसका, अदरवाइज़ अगर आप घर पे बैठे हैं तो लोकेशन को ऑन करने का कोई भी फ़ायदा नहीं होता है, सिर्फ इससे आपका जो internet है वही इस्तेमाल होता है। यानी कि ये सर्विस आपके काम भी नहीं आ रही है और आपका जो internet डेटा है इसमें फालतू में खर्च हो रहा है। इससे पहले हम यहाँ पे एक और ऑप्शन को ओपन करेंगे, वाईफाई एंड ब्लूटूथ स्कैनिंग। इसे हम ओपन करते हैं तो इसे भी आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों ऑप्शन ऑन हो रखी हैं। इस तरह से मैं ऑफ़ कर देता हूँ। तो पहले से ये ऑन थी, इसका मतलब है कि आपका जो मोबाइल है वो वाईफाई स्कैनिंग में काफ़ी आपका जो डाटा है वो खर्च कर देता है और इसी के साथ ब्लूटूथ स्कैनिंग में भी अपने आप ये आपका डाटा खर्च करता रहता है। यानी कि इसकी आपको कुछ खास ज़रूरत नहीं होती है। इसे अगर आप बंद करके भी रखेंगे तो भी आपका बहुत सारा जो डाटा है वो बच जाएगा और फालतू में यहाँ पे आपका जो डाटा है वो खर्च नहीं होगा। और जो लोकेशन की सर्विस है इसे भी आपको यहाँ पे ऑफ करके रखना है। लोकेशन की जो सर्विस है वो मोस्टली आपकी जो एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करते हैं तभी वो आपकी लोकेशन की जो सर्विस है उसे यूज़ करती हैं और आपका जो डाटा है उसे खर्च करती हैं, तो इसे भी आप ऑफ करके रखेंगे। इस तरह से आपका बहुत सारा जो डाटा है वो यहाँ पे बच जाएगा।
तो अभी हमने तीन सेटिंग अपने मोबाइल फ़ोन में ऑलरेडी कर ली हैं। अभी आपको फोर्थ नंबर की जो सेटिंग है वो यहाँ पे करनी है। तो उसके लिए आपको मोबाइल नेटवर्क या फिर नेटवर्क और internet की ऑप्शन यहाँ पे लिखा आ सकता है किसी किसी मोबाइल में, या फिर किसी मोबाइल में मोबाइल नेटवर्क लिखा आएगा। तो ऑप्शन को आपने समझ लेना है, नेटवर्क और internet वाली ऑप्शन में जाना है। इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने सिम के अंदर अगर आपने एक सिम यूज़ किया है तो एक के अंदर जाना है, दो यूज़ किए हैं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में एक सिम डलता है तो उसी में आपको ऑप्शन मिल जाएगी, अगर दो सिम डलते हैं तो अलग-अलग से आपको ऑप्शन मिलेगी। तो आपको इस ऑप्शन को ओपन कर लेना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा डेटा यूजेज। इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने आ जाता है कि हमारा जियो का कितना डेटा यूज़ हुआ, हमारा Airtel का कितना डेटा यूज़ हुआ है। तो इसी में आपको एक ऑप्शन देखने को यहाँ पे मिल रही होगी डाटा सेविंग की, जो कि अभी बाय डिफ़ॉल्ट मेरी ऑफ हो रखी है और इसे हमें ऑन करने की ज़रूरत है। यानी कि इसे अगर हम ऑन कर देंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट मोबाइल फ़ोन अपने अंदर ही ऐसी सेटिंग्स कर लेता है जिससे कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा डाटा बच जाए और अननेसेसरी कहीं भी खर्च ना हो और आपका जो डाटा है वो ख़त्म ना हो। तो इस ऑप्शन को ऑन कर देना है। तो ऑन करते ही आपकी जो अननेसेसरी एप्लीकेशन है, जो बैकग्राउंड में आपका डेटा यूज़ करती हैं या फिर कोई भी सिस्टम फाइल है वो अपने आप अपडेट होती रहती है, तो अननेसेसरी कोई भी आपकी जो फाइल है या फिर एप्लीकेशन है वो अपडेट नहीं होगी और आपका जो डाटा है वो बच जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो ये चार सेटिंग्स आपने यहाँ पे कर लेनी है और इसके बाद आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि अगर आप दिन में भी internet यूज़ कर रहे हैं, रात में भी यूज़ कर रहे हैं, अभी आपका internet ख़त्म नहीं हो रहा है। पहले आपका अगर आप यूज़ भी नहीं करते थे तो दोपहर तक ही आपका जो पूरे का पूरा internet है आपके मोबाइल फ़ोन में खर्च हो जाता था, यानी कि ख़त्म हो जाता था। तो डिफरेंस अपने आप आपको देखने को मिल जाएगा। तो फ़िलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियोस मोबाइल फ़ोन के फंक्शंस के रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूँ।